नमस्कार दर्शक मित्रों, आप देख रहे PRACHIN BHARAT YouTube channel. Daily ITIHAS के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं GURBACHN SINGH SALARIA के बारे में। कैप्टन GURBACHN SINGH SALARIA परमवीर चक्र विजेता एक भारतीय सैन्य अधिकारी और संयुक्त राष्ट्र शांति अभियान के सदस्य थे। वो परमवीर चक्र प्राप्त करने वाले एकमात्र संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षक है। वह किंग जॉर्ज के रॉयल मिलिट्री कॉलेज और राष्ट्रीय रक्षा एकेडमी के पूर्व छात्र थे। इन्हें यह सम्मान 1962 में मरणोपरांत मिला। दिसंबर 1961 में कांगो में संयुक्त राष्ट्र के ऑपरेशन के तहत कांगो गणराज्य में तैनात भारतीय सैनिक में सलारिया भी शामिल थे। 5 दिसंबर को सलारिया की बटालियन को दो बख्तरबंद कारों पर सवार पृथकतावादी राज्य कातांगा के 150 सशस्त्र पृथकतावादियों द्वारा एलिजाबेविले हवाई अड्डे के मार्ग के अवरुद्धीकरण को हटाने का कार्य सौंपा गया। उनकी रॉकेट लॉन्चर टीम ने कातांगा के बख्तरबंद कारों पर हमला किया और नष्ट कर दिया। इस अप्रत्याशित कदम ने सशस्त्र पृथकतावादियों को भ्रमित कर दिया और सलारिया ने महसूस किया कि इससे पहले कि वे पुनर्गठित हो जाए, उन पर हमला करना सबसे अच्छा होगा। हालाँकि उनकी सेना की स्थिति अच्छी नहीं थी, फिर भी उन्होंने उन्होंने पृथकतावादियों पर हमला करवा दिया और 40 लोगों के कुकरियों से हमले में मार गिराया। हमले के दौरान सलारिया को गले में दो बार गोली मार दी और वह वीरगति को प्राप्त हो गए। बाकी बचे पृथकतावादी अपने घायल और मरे हुए साथियों को छोड़ कर भाग खड़े हुए और इस प्रकार मार्ग अवरुद्धीकरण को साफ कर दिया गया। अपने कर्तव्य और साहस के लिए और युद्ध के दौरान अपनी सुरक्षा की उपेक्षा करते हुए कर्तव्य करने के कारण सलारिया को भारत सरकार द्वारा वर्ष 1962 में मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया। चलिए अब हम उनके प्रारंभिक जीवन और शिक्षा के बारे में बात करते हैं। GURBACHN SINGH SALARIA का जन्म 29 नवंबर 1935 को, यानी आज ही के दिन 1935 को शकरगढ़ पंजाब के पास एक गांव जनवाल में हुआ था, जो अब पाकिस्तान में है। वह मुंशी राम और धन देवी के पांच बच्चों में बच्चों में से दूसरे थे। उनका जन्म हिंदू राजपूत परिवार परिवार में हुआ।
उनके पिता को पहले ब्रिटिश भारतीय सेना में हॉर्स के डोगरा स्क्वाड्रन में शामिल किया गया था। अपने पिता और उनकी रेजिमेंट की कहानियों के सुनकर सलारिया को बहुत कम उम्र में सेना में शामिल होने की प्रेरणा मिली। भारत के विभाजन के परिणाम स्वरूप सलारिया के परिवार वाले पंजाब के भारतीय भाग में चले गए और गुरदासपुर ज़िले के जंगल गाँव में बस गए। सलारिया ने स्थानीय गाँव के स्कूल में दाखिला लिया और बाद में 1946 में उन्हें बेंगलोर में King George Royal Military College में भर्ती कराया गया। अगस्त 1947 में उन्हें जालंधर में केजीआरएमसी में स्थानांतरित कर दिया गया। केजीआरएमसी से बाहर जाने के बाद वह राष्ट्रीय रक्षा एकेडमी एनडीए के संयुक्त सेवा विंग में शामिल हुए। 1956 में एनडीए में एनडीए से स्नातक होने पर उन्होंने भारतीय सैन्य अकादमी से 9 जून उन्नीस सौ सत्तावन को अपना अध्ययन पूरा किया। सालिया सलारिया को शुरू में तीन गोरखा राइफल्स की दूसरी बटालियन में नियुक्त किया गया था। अपने कर्तव्य और साहस के लिए और युद्ध के दौरान अपनी सुरक्षा की अपेक्षा करते हुए कर्तव्य करने के कारण सलारिया को भारत सरकार द्वारा 1962 में मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था।